नमस्कार आर्या न्यूस देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ प्रियंका तिवारी बॉलिवुड की कुछ बड़ी खबरों से बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बता दे आपको कि सुजैन खान को हाल ही में उनके बॉइफरेंड अरसलान गौनी के साथ मुंबई एरपोर्ट पर स्पॉट किया गया सुजैन बेहद ही खुबसूरत नजर आई उनके साथ उनके बॉइफरेंड अरसलान गौनी भी दिखाई दिये बेहद खुबसूरत कपल नजर आया हाला कि इसके बाद वे एक कारिक्रम में पहुँचे जहां पर कई फिल्मी सितारे पहले से मौझूद थे खुबसूरत ना कि इसके बाद नजर आई माइ बीच टॉट करें चार चारर जा चारर ऑषिए प्रेट जार प्रेकर प्रेट मेरे neuप डिच तरॉफ स्ट्रॉफ ऑज प्रेकर लुट चारर चार चारर उट प्रेट ट्रॉप्र खार चारर चंडर पर नहीं युटर अज बहुट माइम वेड़ा वेड़ कुछ जाइचा हूँ श्रद्धा कपूर को इंडस्ट्री में एक दशक से भी ज्यादा हूँ चुका है इतने सालों में एक्ट्रस ने कई फिल्मों में काम भी किया है और बहतरीन रोल निभाए है लेकिन फिर श्रद्धा के पाओं आज तक जमी पर ही टिके नजर आते हैं मानू बॉलिवुट के ग्लैमर की दुनिया उन्हें छूही न पाई हो एक बार फिर सादगी से भरे अंदाज में श्रद्धा एरपोर्ट पर दिखी पीले रंग का अनारकली सूट और सिंपल सी सैंडल पहने श्रद्धा आखों को खूब जची ना ज्यादा ताम जाम ना ही शो ओफ चुप चाप मास्क लगाए एरपोर्ट से नकली कुछ तस्वीरे खिचवाई और चली गई मश्हूर अभिनेत्री निया शर्मा घर घर में जाना पहचाना नाम बन चुकी है निया शर्मा अक्सर सोशल मीडिया पर अपने बोल्ड लुक्स को लेकर चर्चाओं में बनी रहती है निया शर्मा हर फोटो और वीडियो में एतनी ग्लैमरस लगती हैं कि हर कोई उनका दीवाना हो जाता है जाता हुआ जाता है बॉलिवुड एक्ट्रेस मलाइका अरोडा को अपने एक्स हस्बन अर्बास खान के साथ बीती रात मुंबई अरपोर्ट पर स्पोट किया गया दरसल इस दोरान दोनों अपने बेटे अरहान को रिसीव करने के लिए पहुचे थे इसका एक वीडियो भी सामने आया है इसमें अरहान खान जैसे ही एरपोर्ट के बाहर आते हैं वैसे ही मलाइका उन्हें गले लगा लेती हैं फिर अर्बास भी अपने बेटे पर प्यार लुटाते हुए दिखाई देते हैं किसके पलाइब अर्थान तर्वा भी घ्राइब जो कि अचे प्यास में अर्च महाँ प्योड़ान को जाएब प्रसां प्याब करदे चेल क्ते हैं अब बात कर लेते हैं जास्मिन भसीन की जी हाँ जास्मिन भसीन जितनी खुबसूरत है उतनी ही ग्लैमरस भी है इसलिए जब हसीना एरपोर्ट पर नजर आई तो उनके लुक ने खीचा सबका ध्यान फैंस ने भी जास्मिन के कैजूल लुक की जम कर तारीफ की है क्या जब जैस्मिन ? जराद्यानर मामरस भी की जास्मिन नमों किया आज भी लोगों के दिलों में ताजा है इस फिल्म से अभिनेतरी भागयushree ने फिल्मी दुनिया में कदम रखा था फिल्म को दर्शकों का जबरदस्त प्यार मिला था उनकी पहली ही फिल्म में उन्हें लाखों दिलों की धरकन बना दिया था भाग्यश्री ने फिल्म की सफलता के बाद ही हिमाले दसानी से शादी कर ली थी भाग्यश्री की तरह ही अब उनकी बेटी अवंतिका दसानी भी जल्द ही ओडियंस का दिल जीतने की तयारी कर रही है हलाकि आपको बता दे कि उनकी पहली वेब सीरीज मिथ्या का ट्रेलर रिलीज हो चुका है जो की काफी प्रॉमिसिंग लग रहा है बता दे आपको कि अवंतिका को हाल ही में एरपोर्ट पर स्पोर्ट किया गया जुसमें अवंतिका बेहद खुबसूरत नजर आई तो वहीं अनुपम खेर के लिए ये साल काफी शांदा रहा विबेक अगनिहोतरी की दाकश्मीर फाइल्स और चंदू मोंदेती की कार्तिके टू की सफलता के बाद उन्हें सूरज बढ़जात्या के द्वारा निर्देशित फिल्म उचाई में देखा गया जो की बॉक्स ओफिस पर अच्छा प्रदर्शन कर रही है अमिताब बच्चन फिल्म में उनके कुएक्टर में से एक हैं ये पहली बार नहीं है जब उन्होंने एक साथ अभिने किया हुए दरसल आपको बता दे कि आनुपम खेर को हाल ही में एरपोर्ट पर देखा गया जहां पर उन्होंने अपने प्रशनशकू के साथ फोटो खिचवाई और मीडिया से भी इस दौरान रूबरू हुए अब बात कर लेते हैं नीना गुपता की हाल ही में आने वाली फिल्म के बारे में जी हाँ नीना गुपता और संजय मिश्रा मनुबैग्यानिक फ्रिलर फिल्म वध में पहली बार एक साथ नजर आने वाले हैं एस फिल्म में दोनों एक्टर्स पती-पत्नी का किरदार निभा रहे हैं जो कि एक मर्दर केस में फस जाएंगे फिल्म को लेकर नीना गुप्ता ने कहा कि ये दर्शकों को बांधे रखेगी क्योंकि वे सोचते रहेंगे कि आगे क्या होगा वद को लेकर कहा जा रहा था कि इस फिल्म में हिंसा को बढ़ावा दिया गया है हाला कि नीना ने इन दावों को खारिच करते हुए कहा कि किसी भी कला की तरह फिल्में भी वही दिखाती हैं जो समाज में हो रहा होता है हाला कि अभी हाल ही में नीना गुपता और संजय मिश्रा और बाकी टीम को एक साथ देखा गया वद की कास्ट एक साथ दिखी जहां मीडिया को पत्रकारों को फोटोज खिचवाते हुए सभी कास्ट के मेंबर नजर आए कि आपे हापे आपे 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 एडि मैं जो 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 बहुत अच्छा रिस्पांस है ट्रेलर का और मैंने कुछ दिन पहले फिल्म वापस देखी थी और मुझे लग रहा है कि लोगों को पसंद आएगी क्योंकि इसमें बहुत मुझे लगता है कोई भी चीज आप बनाओ ना उसमें सबसे इंपोर्टन चीज होती कि आगे क्या होगा तो इस पिक्चर में हमेशा एन तक ही रहता है कि आगे क्या होगा यह सबस्पेंस रहता है तो विच इस वेरी नाइस I think people will like it आगे किसने किया है वद और किसका हुआ है वद यह किज़ार आपने कितना पसंद किया और शूट कि दौरान कितना किछ इंपरेसिंग था निको एक तो संजे के साथ काम करना बहुत मज़ा आया क्योंकि एक तो उनका सेंस ओफ यूमर बड़ा अच्छा है प्लस वह बहुत बड़े बड़िया एक्टर है जब आपके सामने बड़िया एक्टर होता है तो आपका काम भी निखरता है तो हमें बहुत मज़ा आया बहुत गर्मी थी 45 डेग्री था और हम लोग रिक्षा विक्षा में घूम रहे थे तो तकलीव हुई लेकिन काम बहुत अच्छा हुआ साथ ही पर दुदम कंजेर पर देखने के बा JACK कि लगत्या देखने मेड़िया सूचाह करां है आप सोचेंगे यह पिक्चर बाहर निकलेंगे तो आप भूल नहीं जाएंगे आप 10 दिन तक सोचेंगे कि यह सही है यह गलत है यूं करना चाहिए या नहीं करना हमेशा सापके हर करतार को बहुत जादा लोगों ने पच्छन किया है, आने वाले फिलों में और पी कौन से नहीं करतार देखना है? आप बहुत सारे So there is a film called Baah जिसमें मैं Baah का रोल करही हूँ, फिल्म है हार्दिक गजर की वो विद डॉगी Then there is another film with a doggy एक तो बहुत अनुजल कास्त है and the story seems very gripping and intriguing तो फिल्म देखी नहीं है so I am here to see the film उसके बाद I am sure everyone is gonna love it How is the experience of? Experience of? You are not part of the project No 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 I am not a part of the project I have come to cheer for the film because it's love films and I have a long and very strong association with love films so I am here to just root for love films How much excited are you after watching the trailer? I am quite excited When I watched the trailer I remember I called I call love sir So let's see Any of your projects which are going to come Any of the surprises? Next year my projects gonna come I have completed the film and it was supposed to release by the year end but it got pushed So next year I hope I will see you all in the theatres Any hint you would like to give to the audience? You will see me in the theatres Thank you Okay thank you I am very excited I am very nervous that it will be strong for me because actually I tend to I mean it is very easy to see this hardcore blood and killing so I am a bit like So I am a bit like I am very excited to see you guys because it is really nice and Neena and how many people have watched Actually, both I mean I have just Neena maim ke saath good bye So I am very excited to watch her in a different avatar So yeah But that's all for me and that's also Manav Vej right because I think he is a very wonderful actor so yeah Are there any surprise to all the fans? Any of your projects which you would like to share? Well I am excited for Ganpat of course and I have another film which is a regional language which I am very excited for I have not announced it until now but I can tell you that I have dubbed it Yes in that language so I am very excited for that to announce it very soon Any Christmas plans? Yeah Most probably I will be working on Christmas actually and I am quite excited for that And this is the year ending Any of your resolutions for the next year? Oh gosh I have thought about it I have thought about it I have thought about it and I will be looking at it I will tell you Now, audience would tell me audience would tell you Yes audience would tell me The audience has asked me to commit to it who have been in the village and who is killed because you have seen the effect we are seeing and what is happening And what is happening Did you ask too what's next question? Who has been involved in the village where we have seen the film इस फिल्म देखने आ रहा हूं बताओंगा आप भी देखेगा आप भी बताईएगा इसका विल्म का विल्म का विल्म कमाल है और नीना जी और हम तो मतलब एक दुनिया कही है बट द विल्म एंड मानव विच बहुत बट बड़ी अकाम के लिए इस ताथ ही शूट का कैसा र बड़िया था ग्वालियर खुबसूरत जगह है वहां की गलियां बनारस की याद दिलाती है और इस तरह की करेक्टर बहुत होते हैं हर शहर में हर सिसाइटी में अकेले मम्मी पापा तो एक बहुत अपना करीबी अन्बहुत था यह मुवी देखने के बाद कितना कुछ बदलाव देखने मिलेगा सभी के लगए यह तो वही बात हो गई कि हर जगए पोस्टों में लिखा रहता है और आप बदलाव जितना मिल जाए उतना काफी है अब तो हमेशा से हर किरदार लोगों ने बहुत पसंटिया है और भी किस तरीके के किरदार आपके देखने मिले बहुत अलग अभी इसी महीने पर से एक नहाजा वही किरदार सरकस वाला मिलेगा हम अजीब अमीर अगरीब नहीं है यह ठीक है क्या मेसिज देना चाहेंगे उन सभी प्रांस को जो अप तक इतना प्यार देते आए हैं कि इतनी तारीफ की है कि बॉलिवुड है जब बड़े हुए है और हम बड़े एक्साइटेट थे देखके मतलब जब चुरूर वह चुटा ही और इसके अच्छी बात हुरी थी मुझे जो अच्छी लगए कि हमने जब फिल्म बनाई थी फिल्म देखे छोटी या बड़ी नह कर रहे हैं इसमें नीना माम और संजे सर्थ सबसे अच्छी बात हो वहां हो गया कि जब इनको कहानी सुनाई हम लोगों ने जब ने रेट की तो वो नहोंने हां बोल दिया पहली बार में बिना सोचे समझे कि इसको करते है जिसको सुना रहे थे तो उन्होंने का था कि करते हैं पहले वो प्रिशेट करते हैं और अप्रिलर के बाद अब मतलब ओडियन से प्रिशेट करें तो बहुत अच्छा लगा है साथी आपने शूट किया तो आपको ज़रूर पता होगा कि सबसे बेस्ट पाट किया है जिसको देखके ओडियोंस और रिवर्ट करने वाल अब है कमूमा थूर अफ्रूर अप्रियोंस अप्रियोंस डेखेंगे इस वाट आप यू अच्छा उडियोंस अपने अच्छा प्रियोंस अच्छा वाज़ वागा आपको जो इस फामिली रामा एमोशन है और फाइनली आप एंटर्टेन हो कि निगोगे तो इस आधी मू कोई चीज कुछ करता है कोई कुछ करता है तो लोगों पर डिबेंड करता है कि कौन किस से क्या निकालना जाएगा उस यह सही कह रहे है मुझे लगता ना आज चल ओडियोंस समारी ना बहुत स्मार्ट है और तैंक्स तो ओटी टी तीस और काफी जो भी अची कहानिया लेते हैं आप एक टोटालिटी में एक इंटर्टेनिंग फिल्म लिखते हो और उसमें से वो लोग अपना मेसेज निकाल लेते हैं किसी को शायद कोई बार मेसेज मिला तो मुझे लगता है कुछ ओडियोंस सिर्फ इतने वेटरन एक्टर्स हैं इनकी परफॉर्मेंस देख बेसिकली तो यह शो कर रहे हैं कुछ स्क्रिप्स हमारी साथ में लिखे हुई हैं तो आगे भी होगा आगे भी दमाल करेंगे आगे बिल्कुर दमाल करेंगे चला हवा यह उद्या के सिट पर सरकस का प्रमोशन करने पहुंची फिल्म की पूरी कास्ट आपको बताते चले कि फिल्म सरकस के डाइरेक्टर रोहित शेटी कैमरे के सामने पूस देते हुए नजर आए वही पर अभिने राज सिंग काफी हैंसम दिख रहे थे आपको बताते चले कि जैकलीन फर्नांडी बेहत गौजियस नजर आई अभिनेता विद्युद जामवाल वैसे तो अपना जन्म दिन 10 दिसंबर को मनाते हैं लेकिन मंगलवार की शाम को उन्होंने अपना प्री बर्थडे मुंबाई में अपने प्रशन्शकों के साथ मनाया बता दे आपको कि अपने प्री बर्थडे के अवसर पर विद्युद जामवाल ने बताया कि उनका एक फैन पानी पत से मुंबाई उनको जन्म दिन की बधाई देने के लिए साइकल से पहुचा तो उन्होंने अपने उस फैन को रोकनी की कोशिश की लेकिन तब तक वो पानी पत से 200 किलोमीटर आगे निकल चुका था इस मौके पर विद्युद ने सभी से दिन का कुछ समय अपने लिए निकालने की अपील की और कहा कि अच्छी सेहत ही अच्छी सूच और अच्छे काम के लिए प्रेरित करती है कश बंगाते हैं कि अच्छी से अच्छी थे कर रहा है न इसाइट मुझे मुझे ही है मैं आपके बादा कर सकता हूं अभी आप अंदर रहेंगे तो एक्साइटमेंट और बढ़ेगी कि यहाद नियुक्त करने की जरुती नहीं और ज़्यादा देते रहो और ज्यादा बढ़ता ही रहेगा अपको निथा प्रियार से जब इसकते हो या लग या लग यू प्यार तो जाया प्रिया अन्डेट पर सेंसरेली प्यार दे दो तो क्या बोलते हैं आप करन मलिक जी है यह मेरा दोस्त है हरयाना स्पानिपत से आये हैं बताइए लाम लाम जी शारे बाइए ना देखो आपनी लैंग्वेजरी आना मैं शारे बाइए राम लाम कहना चाहूंगा और गुरुजी ने इतनी इज़त दी मतलब जान आजी रहा है जान भी कम है तो कुछ भी कर सकता है आपको पता है मैं बहुत प्राउड हूं यह सोना सो किलोमेटर साइकल चला के आये हैं और मैं इनके वीडियो देख रहा था पूरे रस्ते में आदमी बहुत ठक जाए तो वहीं सिंगर तुलसी कुमार शट अप के टीजर लांच पर पहुंची जहां उनके साथ कई फिल्म मीडिया से भी बातचीत की I've seen the Indian I've always been fortunate to get all the songs I see the South Indian culture in every frame गाना आने दो तो आपको पता चलेगा मैं कम बोलती हूं अभी जो आप सबने टीजर देखा चोटा सा वो अच्छी बीटियस टीम ने ही कट किया है Because obviously Kiddy has to leave India वो कल ही वाफिस जारे और ये सब जो आपने अभी देखा वो Actually में कल कोची में शूट किया है अदल सर यहां है उन्होंने शूट किया है And हम लोग सब सुबह आज सुबह यहां आय है Just to show this glimpse to all of you and of course कुछ दिनों में गाना रिलीज होगा So yeah, I'm very very excited and this was on the cards काफी ताम से सोच रही थी के कुछ करना चाहिए Interesting, कुछ different collaboration करना चाहिए Indian artists, सब के साथ मेरा almost you know I've done a song with pretty much every artist by God's grace So yeah, I'm just stepping in a new world My first ever international collaboration with a very very talented kiddy who is from Ghana And yeah, to the whole team who helped me put this entire song together Tanishk, of course, all So basically, 2000 Babis, South के लिए बहुत अच्छा रहा है So when I got the song, the first thing came के, what, where we can go, where we can, you know, showcase the Indian culture basically तो पहले आरा था के, should we go to Rajasthan or should we go to Punjab? So, but I believe Rajasthan and Punjab, people have seen, like everyday we are seeing But showcasing Kerala and showcasing South and Indian culture, जो अदर एक एक चीज थी, जो हम लोग ने इस वीडियो में प्रेस्ट के, I believe that will be fresh to watch And the song is already a big cult over here So once it's the mixture of the audio and the visual mixed together, I think people are going to really enjoy this, watch it Designer Manish Malhotra के जन्मदिन की पार्टी में कई Bollywood सितारे नजर आए और अब Manish Malhotra की पार्टी की तस्वीरे भी सामने आ चुकी है इस दोरान सभी Bollywood हस्तिया अपने होट और स्टाइलिश अंदाज में नजर आई किसी ने बोलनेस का तड़का लगाया तो किसी ने सादगी से फैंस का दिल लूटा वही कई स्टास ने अपने स्टाइलिश अवतार से फैंस को दिवाना बना दिया गौरी खान ब्लैक गाउन में बदली गिराती हुई नजर आई वही करीना कपूर, करिश्मा कपूर, मलाइका अरोडा और अमृता अरोडा भी ब्लैक में ट्वेनिंग कर रही थी अपने बाट का बार है, थर्ड बाट भाई नाइस लुक बाई बाई आपे बाई बाई आपे बाई सात में रुखे भावी जी रुखते नहीं है बिग बोस ओटीटी की विनर और टीवी एक्टरस दिव्या अगरवाल अब 30 साल की हो चुकी है बीते दिन एक्टरस ने अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया है ऐसे में अपने बर्थडे बैश पर दिव्या अगरवाल एकदम होट अंदाज में नजर आई परपल शिमरी स्लिट ड्रस में दिव्या बेहद खुबसूरत नजर आई अपने बर्थडे बैश पर दिव्या अगरवाल ने मीडिया के साथ केक काट कर अपना जन्म दिन सेलिब्रेट किया इस दोरान दिव्या ने हाथ जोड कर मीडिया को उनके सफर में हमेशा साथ देने के लिए शुक्रिया अदा किया पता दे कि दिव्या ने 2017 में स्प्लिट्स विला से अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी इसके बाद वो कई रियल्टी शूज और म्यूजिक वीडियोज में नजर आई और इसी के साथ इस बॉलिवूट की खास पेशकुश में मेरे साथ बसतना ही आप देखते रहें आरियान्यूस